हेलो दोस्तों, इस हफ्ते का रैपिड सेशन राउंड हम शुरू करने जा रहे हैं। इसके पहले कि मैं आपको बता दूं कि ये सेशन हमें लाइव करना था, जो कि टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण हम इसको लाइव कर नहीं पा रहे थे, इसलिए मैं आपको ये वीडियो के फॉर्म में प्रोवाइड करा रहा हूँ।
जी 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 kalka से बोल रहा हूँ, डिपार्टमेंट की।
तो चलिए शुरू करते हैं।
हाँ, तो मैं ये बोल रहा था, आपको आईडी पासवर्ड मिल जाएगा।
आज का पहला सवाल है,
19 अगस्त को आपका डेमो है। आप इसी नंबर पे आपका नाम और लाइव डेमो ये WhatsApp.
राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार की स्थापना कब हुई? Option A 1951, option B 1952, option C 1953, option D 1954।
अच्छा, नहीं, ये ऑनलाइन कोर्स भी है साथ में। आप अगर चाहो ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हो। इसलिए आपको डेमो 19 अगस्त को है, इसके बाद डेमो लाइव जाएगा।
Time up. Correct answer है डी 1954।
नीचे लाइव डेमो होगा बस।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संपन्न हुए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का यह कौन सा संस्करण है? Option A 65, option B 66, option C 64, option D 68।
और
Time up. Answer है बी 66। नेक्स्ट,
फाउंडेशन कोर्स के लिए
राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार कितने फील्ड में दिया जाता है? ए 2, बी 3, सी 4, D 5।
सब्जेक्ट, आपका नाम, live demo 19 अगस्त। तो ये तो आपको आपको जाएगा इवनिंग में आपको तीन टास्क डन होना चाहिए।
Correct answer है बी 3। नेक्स्ट, 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसने जीता? A Uri, B Andhadhun, C Badhaai Ho, D Padman. Correct answer है बी अंधाधुन। नेक्स्ट, 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता?
आपका नाम, live
A Akshay Kumar, B Ayushmann Khurrana, C Vicky Kaushal, D Ayushmann Khurrana और विकी कौशल।
जाएगा और संडे इवनिंग में ही आपका डेमो होगा। तो डेमो की टाइमिंग 4 से 6 रहेगी। अगर
करेक्ट आंसर है डी आयुष्मान खुराना और विकी कौशल। नेक्स्ट,
उसका
66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता? A Keerthy Suresh, B Kriti Sanon, C Deepika Padukone, D Anushka Sharma. Correct answer है ए कीर्ति सुरेश। नेक्स्ट, 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड किसने जीता? A Vishal Shekhar, B Sanjay Leela Bhansali, C Anu Malik, D इनमें से कोई नहीं।
करेक्ट आंसर है बी संजय लीला भंसाली। नेक्स्ट, 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में बेस्ट बैकग्राउंड म्यूजिक का अवार्ड किस फिल्म ने जीता? A Andhadhun, B Uri, C Padmaavat, D इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है बी उरी। नेक्स्ट, 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में सोशल इशू पर बेस्ट फिल्म किसे घोषित किया गया? ए टॉयलेट एक प्रेम कथा, बी पैडमैन, सी परमाणु, डी इनमें से कोई नहीं। Time up. Correct answer है बी पैडमैन। नेक्स्ट, 66वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2019 में बेस्ट प्लेबैक सिंगर का अवार्ड किसे मिला? A Ankit Tiwari, B Arijit Singh, C AR Rahman, D Sonu Nigam. Time up. Correct answer है बी अरिजीत सिंह। नेक्स्ट, भारत के राष्ट्रगान जनगण मन के रचयिता कौन हैं? A Rabindranath Tagore, B Netaji Subhash Chandra Bose, C Bankim Chandra Chattopadhyay, D इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है ए रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट, अंग्रेजों ने भारत पर कितने साल तक शासन किया था? ए तकरीबन 100 साल, बी तकरीबन 170 साल, सी तकरीबन 200 साल, डी इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है तकरीबन 200 साल, सी। नेक्स्ट, बक्सर का युद्ध किसके बीच में हुआ था? ए अंग्रेज व मीर कासिम, बी अंग्रेज व सिराजुद्दौला, सी अंग्रेज व त्रिगुट, डी इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर है ए अंग्रेज व मीर कासिम। नेक्स्ट, 1857 ई के विद्रोह का तत्कालिक भाषण था? ए चर्बी वाले कारतूसों का मामला, बी ब्रिटिश सरकार की नीतियों से तीव्र असंतोष, सी साम्राज्यवादी शोषण की नीति, डी आधुनिक शिक्षा प्रणाली को लागू करना।
करेक्ट आंसर है ए चर्बी वाले कारतूसों का मामला। नेक्स्ट, 1857 ई के विद्रोह में कानपुर में क्रांतिकारियों का नेता कौन था? A Kunwar Singh, B Tatya Tope, C general Bakht Khan, D Nana Sahib. Correct answer है डी नाना साहब। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको भारतीय क्रांतिकारी आंदोलन की दादी बोला जाता है? Option A Sarojini Naidu, option B Lakshmibai, C Annie Besant, D madam Cama. Time up. Option D madam Cama. Next, Bharat के प्रधानमंत्री 15 अगस्त को ध्वज कहाँ फहराते हैं? Option A India Gate, option B Bharat की संसद, ऑप्शन सी दिल्ली की लाल किला, ऑप्शन डी भारत का सर्वोच्च न्यायालय। करेक्ट आंसर है सी दिल्ली का लाल किला। नेक्स्ट, पहली बार भारत का राष्ट्रीय ध्वज कब फहराया गया था और कहाँ? Option A 9 August 1910 Gateway of India Mumbai, option B 7 August 1906 India Gate Delhi, 8 August 1908 Lal Qila Delhi, option D 7 August 1906 Parsi Bagan Square Kolkata. Correct answer है डी। तो ये तो था इस हफ्ते का रैपिड सेशन राउंड, जो दो आर्टिकल्स में से कुछ क्वेश्चन लिए गए थे, बनाए गए थे, उसका आपके सामने पेश किया गया। अगले हफ्ते आपको फिर दो आर्टिकल दिए जाएंगे, उन्हीं के अंदर से कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे और आपके सामने पुनः next Saturday rapid session round खेला जाएगा। तो अच्छे से सुनते रहिएगा और रैपिड सेशन राउंड में भाग लेते रहना। धन्यवाद।